string functions के tutorial में आपका स्वागत है मैं इन string functions के बारे में बताऊंगा जो कि यहां दिखाए गए हैं इन में से अधिकांश बहुत उप्योगी और नियमित उप्योग में आने वाले application के लिए अनुकूल है साथ ही जो वीडियो में बनाऊंगा या जो बनाए हैं उन सभी के लिए निश्चित रूप से अनुकूल है ठीक है तो जो पहला हम बताएंगे वह है strlion या काफी सरल है जिसमें हमारे पास hello नामा के एक string value है तो अब यह function एक string लेगा और उस string में अक्षरों की संख्या की गिंती करेगा तो हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच अक्षर है और यदि हमें इस function का इस्तिमाल करके variable string की value एको करनी है तो हमारे पास हमारे browser में परणाब 5 होना चाहिए अब अगला function इसके लिए लागू होता है यदि आप एक for loop का इस्तिमाल करके string अक्षरों के माध्यम से loop करना चाहते हैं तो आपको विशेश सब string को भीतर लेने के लिए mb सब string के आवश्कता होगी उधारण के लिए अगर आपके पास my name is Alex नामक string है और हम इसके माध्यम से loop करना चाहते थे तथा पत्तिक अक्षर को जांचना चाहते हैं उधारण के लिए यदि आपने name splitter tutorial देखा है हम पत्तिक अक्षर में से loop करते हैं जब तक हमें एक space नहीं मिलता और फिर वहां से हम last name save करते हैं तो पहले मैं mb से इस्ट्रिंग echo करता हूँ और फिर हम उस स्ट्रिंग को इस पस्ट रूप से बताते हैं जिसे हमें जांचने क्या विशकता है आपको शुरुआती point बताने की जरुवत है इसलिए मैं कहूँगा एक वास्ताव में मैं शून्ने कहूँगा और फिर length कहूँगा 2 तथा यह my echo करना चाहिए refresh करें ठीक है हमें यहां my मिला है ठीक है तो इसने क्या किया है कि यह इस string के माध्यम से गया है ठीक है हम शून्ने के शुरू करेंगे और एक दो के लिए इसे यहां echo करेंगे अब मैं क्या करूँगा मैं कहूँगा strln माफ कीजे length equals इस string की length के लिए मैं यहां एक नया variable बना रहा हूँ और फिर मैं इस value को दो से बदलूँगा जब तक मैं शून्ने से शुरूआत करता हूँ मैं यहां string length डाल सकता हूँ या माफ कीजे length और जैसे ही हम refresh करते हैं हमें पूरी string मिलती है और मैं यह भी कर सकता हूँ कि यहां अंत में अपने नाम के लिए str alien minus 5 पूर्विराम सहित लिख सकता हूँ तो मैं कह रहा हूँ minus 5 तो यह length में से 5 निकाल देगा और सिर्फ my name is echo करेगा refresh करें और हमें my name is मिलता है तो यहां दो functions बहु उपयोगी हैं और str alien का इस्तेमाल करके जो कि यहां mb सब string के लिए लागू होता है ठीक है अतहर अगला function जो हम देखेंगे वह है explode अब explode एक string लेगा जैसे कि यहां हमारे पास है चलिए लिखते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच और explode function explode echo करेगा यह आपकी pain string को शिर्वात से अं तक break करेगा यह इसे एक array में break करेगा मानिये कि हमें यह बनाना है और लिखना है मैं एक, दो, तीन, चार, पांच array के पर त्यक अलग element में संचित चाहता है मैं कहूँगा explode string नहीं मैं नहीं कहूँगा string को break करने के लिए क्या प्रयोक्या जाता है मैं निर्दिष्ट करूँगा फिलहाल यह एक space है यदि हमारे पास slash होता हम इसे slash से बदल देते क्योंकि यह determinant होगा जहां यह शुरू होता है और यह separator है यह दूसरी value है तो फिलहाल के लिए space रखते है ठीक है तो यहां जो चाहते हैं वो जोड सकते है यह एक asterisk हो सकता है यह कोई भी चिन हो सकता है आपको निर्दिष्ट करने के आफश्रता है कि क्या चीज string को break कर रही है explode author string का नाम और यह हो जाना चाहिए चलिए उससे देखते हैं refresh करें array अभी array को echo कर रहे है आप इस पर्ष रूप से देख सकते हैं कि मैंने फिर एक array को echo किया है हम यह कह सकते हैं कि यह array पर set किया है क्योंकि यह हमने अपने array के बुन्यादी tutorial में सीखा था और यहां यह कहता है कि हमारे पास array है तो अब अगर हम इसी पर यह function का प्रेव करते हैं और फिर echo करते हैं वास्ताव में पहले हमें इसे variable में set करने के आपशकता है चलिए लिखते हैं exp array equals यह और फिर कहेंगे exp array और हम numbers को echo कर सकते हैं हम शून ये एक, दो, तीन, चार इस्तेमाल कर सकते हैं और यह होगा तो जैसे ही यह value शून होगी यह एक के बराबर होगा तो मान लीजिए हमें एक echo करना है जो कि दो के बराबर होना चाहिए ठीक है हमने सफलता पूरत अपने array को तोड़ दिया है जैसा कि मैंने पहले कहा था हम यह slash डालते हैं और space को slash से बदल देते हैं और हमें वास्ताव में यहां वही परिणाम मिलेगा ठीक है तो यहाँ explode है अब उसका विपरीद implode है चलिए इसे हटाते हैं और आप यहाँ implode function देख सकते हैं इसे join भी कहते हैं तो आप इसे join या implode कह सकते हैं जो आप चाहते हैं तो मैं क्या करूँगा कि एक नए string तथा इसकी implode value टाइप करूँगा और हम अपनी exp array implode करने जा रहे हैं ठीक है चलिए इसे देखते हैं तो हमने इसे किसी error के बिना कर लिया है लेकिन यह किया जा सकता है कि आप इस पष्ट कर सकते हैं कि किससे आप array break करें तो यहां मैंने एक space डालने का निष्टाय किया है लेकिन अगर आपको यहाँ slash चाहिए तो आप एक forward slash डाल सकते हैं और परणाम प्राप्ट कर सकते हैं लेकिन वापस आते हैं यह functions to and from array को बदलने के लिए हैं तो explore तथा implode और जैसा कि हमने पहले कहा था इसे join लिख सकते हैं अथा refresh करें और हमें वही परणाम मिलता है तो यहाँ implode function है ठीक है अगले function पर हम जा रहा है वो है nl2br अब वास्तों में यह function कार्यात्मक और सरल है जब हम database के साथ काम करते हैं जब तदकार line के आधार पर data संचित क्या जा रहा हो आप याद करें कि मैंने कहा था यदि आपने बुन्यादी tutorial देखे होते तो आपको पता होता यह hello यह कहूं hello new line another new line और मैं हाएक अर्ड रिराम लिपता हूँ जो कि यहाँ line break है इसे एचाही रखते हैं यदि इसे echo करते हैं हम सोच सकते हैं कि क्या होगा हमें यह मिलेगा यदि हमें वे अलग line पर चाहिए तो हमें BR का उप्योग करना होगा तो यदि किसी कारण से आपको HTML का उप्योग नहीं करना है या यदि आप डेटाबेस के परणाम से ले रहे हैं तो उसमें line break डालने के लिए आपको एक काफी digital function बनाना होगा यह होता है जब लोग इसे डेटाबेस में set करते हैं अतहर यदि आप इसे नहीं बना सकते हैं और डेटाबेस में सिर्फ यहाँ लेम टेस्ट है आप वास्तों में यहाँ करना चाहते हैं कि एको ऐसे हो कि इसमें खुद से break डालना और उद्धरन चिनों के अवश्यक्ता ना हो लेकिन आप एक string के शिरुवात में NL2BR लिख रहे हैं और हम यहाँ पर कोश्टक का अंद करेंगे आप देखेंगे कि यह उसी तरह एको करेगा जैसा हम चाहते हैं हमें उपर एक line break मिलेगा क्योंकि हमने यहाँ किया है यहाँ एक space D है चलिए से हटाते हैं तो NL2BR के बिना हमें सभी चीजें एक line पर मिलेंगी और NL2BR के साथ हमें अलग-अलग lines मिलेंगी जैसे कि हम चाहते हैं अच्छा तो समय की कमी है इसलिए वीडियो यही रोग देते हैं अन्य functions के लिए एक दूसरा भाग है क्रपिया उसे देखें आप से फिर मिलेंगे यह इस क्रिप्ट सकीना शेक द्वारा अन्वादित है तथा आयटी बॉम्बे के उससे मैर अभी कुमार अब आप से विदा लेता हूँ धन्यवाद